नमस्कारम, my best wishes and greetings for the coming दीपावली. प्रजाता का असल मतलब है कि हमारी नजर उन पहचानों से धुंदली नहीं हुई है जो हमने बना के रखी हैं। हमारी प्रजाती, हमारा धर्म, हमारी रास्ट्रियता, हमारी भाशा, हमारी जाती, हमारा संप्रदाय, चाहे जो कुछ भी हो। यानि किसका मतलब है, हम जीवन को बिलकुल वैसा देख पा रहे हैं जैसा कि ये है, अगर हम अपनी आखें खोलें और देखें, ये शानदार दुनिया, ये अद्भुत स्रिष्टी, जिसका हमें न आदी पता है न अंत, और हम यहां एक छोटे से जीवन के रूप में हैं, थ किसी पहचान के साथ पैदा नहीं होते, जब हम मरते हैं, कोई पहचान नहीं होती, अगर आप में जीवन की स्पष्टता है, अगर दीपावली आपको भीतर से प्रकाशित कर दे, अगर प्रकाश आपके भीतर जल उठे, तब आप यहां जीवन को उसके स्पष्ट रूप म की महान संभावना को, जिसने हमें व्यक्तिगत अनुभाव का सवभागी दिया है, जिसने हमको भीतर से प्रकाश मान होने की संभावना दी है, मूल रूप से इस पष्टता मतलब है कि आप इस जीवन से गुजर सकते हैं, पूरी तरह से शामिल रहते हुए, पर ऐसे की जी जो आप करने में सक्षम हैं, पर जीवन आपके सिर पर एक बोज की तरह न बैठे, हम पर जीवन का ये बोज आया है क्योंकि स्पष्टता की कमी है, और जीवन को वैसा ना देख पाने से जैसा ये है, उन चीजों को मान कर जो हमारी अपनी मन गढंत चीजें हैं, इस दिप और यहां पर पून स्पष्टता के साथ जीएंगे, जिसका मतलब ये हुआ कि बीना सीमाओं के जीएंगे, क्योंकि सीमाएं हमारी बनाई हुई हैं, स्पष्टता मतलब है जीवन को एक जबरदस्त घटना के रूप में देख पाना, जिसके हम सबसे ज़ादा भाग्यवान हिस्से हैं, संकल प्लेन पहचानों, सीमाओं और पूर्वा ग्रहों से उपर उठने का, जिन्हें हमने अपने भीतर बना रखा है, और एक भव्य इंसान बनने का, इस धर्ती पर जीवन का एक फूल बनने का, कि हर इंसान जीवन की खुश्बू बिखे रहा हो, इसे संभव बनाने का संकल्प लें, मदभेद बहुत से हैं, बहुत सी तकरारें भी हैं, पर अगर हम इच्छुक हैं, तो हम एक जागरुग धर्ती बना सकते हैं, जिसमें इस पश्टता, आनंद और खुशाली होगी, हमारे लिए और दूसरे हर इंसान के लिए भी, आये इस दीपाव करेंगे, वो साकार हो जाएगा, आईए इसे संभभ बनाएं, एक बार फिर से आपको मेरी शुब काम नाएं और मेरा आशिरवात, प्रकाश के इसुद्सव दीपावली पर कर दोसरे हिरा way करेंगे, भी, तोस्ष्ट भोस।